तो friends, मैं आपके लिए आज Tense टॉपिक लेके आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, सभी के लिए Tense में बहुत समस्या रहती है कि हम इंग्लिश कैसे बनाएं, कैसे बोलें। तो आप यदि Tense सीख जाएंगे तो आपको English Grammar में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, इसलिए मैं आपके लिए आज Tense टॉपिक लेके आया हूँ। तो आप ध्यान समझिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों आओ Tense को स्टार्ट करते हैं। लेटेस्ट टॉपिक है अपना Tense, लेटेस्ट टॉपिक है। Tense का मीन्स होता है काल। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर Tense के तीन पार्ट होते हैं, तीन भाग होते हैं। पहला है प्रेजेंट, दूसरा पास्ट, तीसरा फ्यूचर। जी हाँ दोस्तों, तीन है, present tense, past tense, future tense, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यकाल। दोस्तों मैं आपको हल्की सी पहचान बता देता हूँ इसकी Present tense की। इसमें आएंगे आपके हैं, हूँ, हो। जी हाँ दोस्तों, हैं, हूँ, हो आएंगे। उसके बाद पास्ट के आएंगे था, थी, थे, या फिर आ, ई, ए आएंगे। और आपको जैसे फ्यूचर है तो इसमें हिंदी वाक्यों के अंत में, यानी सभी के हिंदी वाक्यों के अंत में ये मिलेंगे, फ्यूचर के मिलेंगे गा, गी, गे मिलेगा। तो दोस्तों ऐसे इस तरह ये मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों हम पहला लेते हैं Present tense. इसके भी चार पार्ट होते हैं, चार भाग होते हैं। दोस्तों हम देख लेते हैं कौन कौन से होते हैं वो। पहला है प्रेजेंट इंडेफिनेट Tense. जी हाँ दोस्तों, प्रेजेंट इंडेफिनेट Tense. मैं आपको इसकी हल्की सी रिकॉग्निशन बता देता हूँ, यानी पहचान बता देता हूँ। इसकी है हिंदी वाक्यों के अंत में आएंगे ता, ती, ते, ता है, ती है, ते है। दूसरी है प्रेजेंट कंटिन्यूअस Tense, जिसे हम प्रोग्रेसिव Tense भी बोल सकते हैं। इसकी ये पहचान यानी रिकॉग्निशन है, रहा है, रही है, रहे हैं, कुछ भी मिल सकता है आपको हिंदी वाक्यों के अंत में। और तीसरा है प्रेजेंट परफेक्ट Tense. इसकी रिकॉग्निशन पहचान है चुका है, चुकी है, चुके हैं। आपको हिंदी वाक्यों के अंत में ये मिलेंगे चुका है, चुकी है, चुके हैं। तो आप समझ जाइएगा कि प्रेजेंट परफेक्ट Tense है। इसके बाद आता है दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense. जी हाँ दोस्तों, इसकी पहचान ये है, समय यानी टाइम के साथ तो आपको सेम मिलेगा और अंत में रहा है, रही है, रहे मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, इसमें ये सिंस फोर वाला है, इसमें सिंस फोर का प्रयोग होगा। और आपको पता है कि ये चार ही भाग होते हैं प्रेजेंट के अंदर, और चाहे तो आप इनको अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, यानी नोट भी कर सकते हैं, या फिर आप इस वीडियो में इसका स्क्रीनशॉट भी खींच सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद अब हम देखते हैं Past tense. जी हाँ दोस्तों, इसके भी चार पार्ट होते हैं। पहला आप देख सकते हैं पास्ट इंडेफिनेट Tense. जी हाँ दोस्तों, इसकी हल्की फुल्की पहचान बता देता हूँ आपको मैं यहीं पे कि आपको हिंदी वाक्यों के अंदर था, थी, थे मिलेंगे या फिर आ, ई, ए मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये इसकी रिकॉग्निशन पहचान हो गई। दूसरा है पास्ट कॉन्टिन्यूअस Tense. जी हाँ दोस्तों, इसकी पहचान है रहा था, रही थी, रहे थे।
तीसरा है पास्ट परफेक्ट Tense, जिसकी पहचान है चुका था, चुकी थी, चुके थे। इसके बाद चौथा है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस Tense. जी हाँ दोस्तों, इसमें यह है समय के साथ से और अंत में रहा था, रही थी, रहे थे। दोस्तों प्रेजेंट में क्या था, समय के साथ से और अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, लेकिन इसमें था, थी, थे हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ Past tense तक हम पहुँच गए थे, इसके लिए एक लाइक तो बनता है। आप वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए, ऐसी वीडियो मैं और लाता रहूँगा। दोस्तों तीसरा है Future tense, इसके भी चार भाग होते हैं, आप देख सकते हैं। वैसे तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि मॉडर्न इंग्लिश के हिसाब से मात्र Grammar में दो ही Tense है, लेकिन अपन को पढ़ने तीन ही है, तीनों काम आएंगे। तो आप देख सकते हैं तीनों Tense, यहाँ इसके भी चार पार्ट हो गए पूरे। पहला है फ्यूचर इंडेफिनिट Tense, इसकी पहचान है यानी रिकॉग्नाइजेशन है गा गी गे, आपको हिंदी वाक्यों के अंत में ये मिलेगा गा गी गे। दूसरा है फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस Tense. जी हाँ दोस्तों, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस Tense आप देख सकते हैं, इसकी पहचान रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, ये इसकी पहचान हो गई, आप देख सकते हैं। तीसरा है फ्यूचर परफेक्ट Tense. जी हाँ दोस्तों, इसकी रिकॉग्नाइजेशन होगी चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे। इसके बाद चौथा है फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ आप देख सकते हैं समय के साथ वही से है, लेकिन अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा प्रेजेंट में क्या था, समय के साथ से, लेकिन अंत में रहा है, रही है, रहे हैं। और इसमें क्या था पास्ट में, रहा था, रही थी, रहे थे, लेकिन इसमें हो गया क्या, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। तो दोस्तों इसी के साथ मैं अभी इस वीडियो में यहाँ तक ही पढ़ाऊँगा आपको, क्योंकि फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी भी हो जाती है। तो इसी के साथ दोस्तों मैं ये पूरा Tense का टॉपिक आपको पूरा क्लियर कराऊंगा। तब तक के लिए आप यहाँ तक नोट कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें। तो इसी के लिए दोस्तों आपको यदि जीके में भी समस्या है तो उसकी लिंक भी मेरे चैनल में आपको मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आपको जीके में समस्या है तो आप वो भी पढ़ सकते हैं। मैं पूरा Tense कराऊंगा, इसके बाद मैं correct form of the verb पर चलूँगा, लेकिन मैं सबसे पहले आपको पूरा Tense टॉपिक क्लियर कराऊंगा एग्जाम्पल सहित, विद एग्जाम्पल। तो दोस्तों ऐसी वीडियो मैं हर एक दो दिन में बनाऊंगा, तो आप मेरे चैनल को बिल्कुल मिस मत करिएगा, ना ही वीडियो को कभी भी स्किप करिएगा। तो दोस्तों यदि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों तब तक के लिए बाय।